आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे ITI के बारे में। क्वार्टरली फोर रिजल्ट आए हैं और भारत को आत्मनिर्भर भारत बनने का जो मुहिम भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने उठाया है वो ITI के द्वारा भी पूरा होगा। जब तक हम इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में खुद आत्मनिर्भर नहीं बनेंगे तब तक हम भारत चाइना से मुक्त नहीं हो सकता है। Stock is continue to go higher. Quarter four result में रोबस्ट परफॉर्मेंस दिखाई है, आज भी चार परसेंट से ऊपर बढ़ा हुआ है। रिवेन्यू को देखें तो एक हजार दो सौ छियासठ करोड़ का रिवेन्यू हुआ है और ये इंक्रीमेंट है करीब नब्बे परसेंट पिछले साल इसी टाइम से, तो बहुत अच्छी बात है। प्रॉफिटेबिलिटी देखी जाए तो लॉस कंपेयर टू बत्तीस करोड़ के तीन दो सौ करोड़ का प्रॉफिट है। ये अगर नेट नंबर की बात करें तो छह सौ परसेंट अप आया है overall year on year basis पर। गवर्नमेंट के ऑर्डर आ रहे हैं नए नए, जो कि यहां पर अब जिस तरह से डिजिटल इकोनॉमी होनी है उस तरह से इसमें और फर्दर आएंगे। तो देखिए जब रिपोर्ट किया था तो दस परसेंट अप्रूवल अप हुआ था और आज भी ये ऊपर चल रहा है। पहला रीजन की अगर समझने की कोशिश करें तो जो रिसीवेबल है यहां पर आगे आने वाले समय में और भी अच्छे रहेंगे इनके। दूसरी बात है ये बहुत अच्छी वैल्यू बाई हो रही है यहां पर करंट मार्केट पर। आइए रिजल्ट को देखें तो देखिए रिजल्ट में टोटल रिवेन्यू जो आया है एक हज़ार तैंतीस, ये ऑडिटेड नंबर है, एक सौ तैंतीस लाख के आसपास, थाउजेंड लाख के आसपास आया है compare to fifty thousand lakh के कंपैरेटिवली। और जैसा बताया दो सौ करोड़ का कंपेयर टू बत्तीस करोड़ के नुकसान के, तो ये बहुत अच्छा रिजल्ट आया है। सारा डिटेल एनालिसिस क्या है। अगर भाव को देखें तो एक सौ तैंतीस रुपए पचास पैसे पे चल रहा है। कल ये बंद होते होते एक सौ सत्ताईस रुपए पर बंद हुआ था। ओवरऑल अच्छा दिन है स्टॉक के लिए। और देखिए यहां से खुला अच्छा था एक सौ सैंतीस के आसपास और अभी थोड़ा सा नीचे की तरफ को प्रेशर लग रहा है। अभी यहाँ पर काफी अच्छा कंसोलिडेशन किया है। अगर आप लोअर लेवल से देखें तो एक सौ तीन के लेवल से एक सौ पैंतीस के आसपास चला गया है। हमने अपने चैनल पर शुरुआत में ही इसको रिकमेंड करना शुरू कर दिया था। और देखिए अगर आप हमारे चैनल पर शुरू से बने हुए हैं तो यहाँ पर आपने सत्तर और अस्सी के बीच में इसको आराम से खरीदा होगा। ये बहुत अच्छा अक्यूमुलेशन जोन था और अभी आपका पैसा काफी बड़ा हो चुका है। यहाँ पर चैनल का फाइव बाय फाइव रूल ध्यान रखना, आपकी वेल्थ को बचाएगा। और डाटा सेंटर जो इनके पास में है वो एक इनकी यूनिक पोजीशन है जो इनको लॉन्ग टर्म के लिए एक मल्टी बैगर स्टॉक बना के रखेगी। एक बहुत बड़ा रिटर्न आपको मिलेगा इस स्टॉक के चलते हुए यहां पर। तो आपको अगर खरीदना है तो आपको सलाह यही दी जाएगी, प्लीज करंट मार्केट पर सारा मत खरीदिए, थोड़ा सा नीचे के लेवल पर भी कैश रखिएगा। It'll go very higher, data center का बहुत बड़ा डिमांड रहेगा, तो ये बहुत अच्छे रीजन है। और ये पार्टनरशिप बढ़ाते जाना है अपनी। देखिए सलसार टेक्नो के साथ इन्होंने पार्टनरशिप की है, उनको चौवन करोड़ का प्रोजेक्ट दिया है IT में फॉर नेटवर्क कम्युनिकेशन इंप्रूवमेंट, तो ये बहुत अच्छी है। डिफेंस के लिए प्रोजेक्ट चल रहे हैं तो उनका यहाँ पर शेयर होल्डिंग के रेफरेंस में बहुत अच्छा अपडेट रहेगा इसका। Digital is way forward, government भी बहुत डिजिटल का प्रेफर कर रही है तो डिमांड इसकी बहुत ज्यादा रहेगी और जब डिमांड ज्यादा होती है तो वॉल्यूम बढ़ते हैं जिससे इनकी कॉस्ट पर यूनिट कम होगी। ये IT में हमेशा रहता है इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में, तो ये बहुत अच्छी पहल है इनकी। इस तरह से अगर टेक्निकल व्यू देखा जाए तो यहाँ पर स्टॉक ने काफी अच्छा मोमेंटम दिखाया है। देखिए बुलिंजर बैंड के नीचे के लेवल से एक सौ दो से बढ़कर बैंड के बाहर की तरफ चला गया। बैंडविड्थ ग्यारह के आसपास है, अभी और ऊपर चल सकता है। यहाँ पर सुपर ट्रेंड के बेसिस पर इसने बाय सिग्नल जनरेट किया था एक सौ तेरह के आसपास, और देखिए आपने अगर सिंपल एक चार्ट को भी फॉलो किया तो एक सौ छत्तीस सैंतीस के आसपास इसने हाई बनाया। अभी एक सौ सोलह का स्टॉप लॉस, आर एस आई का लेवल चौंसठ है, जो कि अभी थोड़ा सा ओवरबोर्ड जोन में आ जाएगा दो चार दिन में अगर तेजी से बढ़ता है। यहाँ पर अगर देखिए वॉर्टेक्स इंडेक्स ने बहुत पॉइंट सेवन एट का वैल्यू है रेड का, यहाँ पर बहुत अच्छा बाइंग वैल्यू दिखाया है इस स्टॉक ने। यहाँ पर एलिगेटर इंडिकेटर तीनों पैरामीटर स्टडी एंड स्टडीली बोल रहे हैं बाय कीजिए। आज वॉल्यूम बहुत अच्छा है, चार मिलियन का शेयर ऑलरेडी हैंड एक्सचेंज हो चुके हैं, तो टेक्निकली ये स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट पर है। आप चाहें तो अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। दो महीने का रिटर्न इक्यासी परसेंट, आप चाहें तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। As per our system we are recommending I T I buy, और लॉन्ग टर्म के लिए हमारा व्यू इसमें बहुत बुलिश है और इसका टारगेट तीन सौ रुपए का है। आप बाय कीजिए, होल्ड रखिए, आने वाले दो से तीन साल में आपको इसका टारगेट मिलेगा। Please consult financial adviser, और अगर आप हमारी पेड सर्विस चाहिए तो मेन जॉब कर सकते हैं। चार वीडियो प्रोसेस जय हिंद भारत, बाय।